हाय, मैं Dr. Shilpi Tiwari हूँ। मैं दिल्ली में PSRI Hospital में कार्यरत हूँ। यहाँ मैं senior consultant urologist, Uroncologist, andrologist और रीनल ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ। आज हम बात करेंगे benign prostatic hypertrophy, hyperplasia जिसे कहते हैं, या सामान्य जन की भाषा में गदूद की समस्या। गदूद क्या होते हैं? ये एक पेशाब के रास्ते में बैठने वाली एक अखरोट के जैसा, जस्ट लाइक अ वॉलनट, एक ऑर्गन है, ग्लैंड है, जो कि वहाँ जब पुरुष संभोग करता है तो जो इजैकुलेट होता है उसका लगभग 50% हिस्सा इसी प्रोस्टेट का सेक्रीशन होता है। तो इसका पेशाब पे कोई रोल नहीं है, लेकिन क्योंकि ये पेशाब की नली के मुहाने पे, पेशाब की थैली के मुहाने पे बैठा है, तो उम्र के साथ साथ जब डिसफंक्शन शुरू होता है, सेक्सुअल डिसफंक्शन भी, सेक्सुअल जब ताकत कम होती है, हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं, तो प्रोस्टेट के जो ग्रोथ है, प्रोस्टेट का जो फंक्शन है, वो भी एक इम्बैलेंस के रूप में सामने आती है और उस आदमी को पेशाब की विभिन्न प्रकार की समस्याएं हो सकती हैं, जैसे कि पेशाब का धीरे धीरे आना, हेजिटेंसी मतलब तुरंत पेशाब की धार स्थापित न होना, बार बार पेशाब आना, पेशाब लगे तो पूरा न निकलना, हमेशा अर्जेंसी की समस्या मतलब कि पेशाब हल्का सा भी इकट्ठा हो तो तुरंत भाग के करना, क्योंकि पेशाब की थैली में मसल्स जो है वो वीक हो जाती हैं और फ्लॉपी हो जाती हैं, इरिटेबल हो जाती हैं। जब लॉन्ग टर्म इसका रहा आता है तो फिर हम देखते हैं कि वहाँ पथरी बनती है या कभी-कभी गुर्दों में सूजन या रीनल फेलियर की भी स्थिति बन जाती है। ये बहुत ही कॉमन समस्या है और लगभग हर पुरुष को 60-70 वर्ष की आयु के बाद ये समस्या ग्रस्त करती है। देखा गया है कि सा, जो 60 से 70 वर्ष के पुरुष हैं उनमें लगभग 70% of the patient people they have this problem, और 80 वर्ष तक आते आते लगभग 85-90% लोगों में ये समस्या होती है। ये डायबिटीज़ के साथ ज़्यादा गहन रूप में लेती है, अतः कभी भी इसको हल्के में न लें। बहुत अधिकांश लोगों में, 90% लोगों में ये साधारण सी दवाओं से कंट्रोल में आती है और उससे उसके कॉम्प्लिकेशंस नहीं बनते हैं। जिनमें दवाओं से फ़र्क नहीं पड़ता है उनमें हम विभिन्न प्रकार से सर्जरी करते हैं। सिंपल जिसे मोनोपोलर कॉटरी के द्वारा अगर सर्जरी होती है जिसे हम TURP कहते हैं, या फिर हम बाईपोलर सर्जरी भी कर सकते हैं जिसे सेलाइन TURP भी का नाम दिया गया, या फिर हम लेज़र के द्वारा, विभिन्न प्रकार की लेज़र होती हैं, होल्मियम, एर्बियम, थूलियम, उनसे भी हम आ, प्रोस्टेट का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। कुछ लोगों में ये भय रहता है कि इलाज के बाद उनका जो पेशाब का कंट्रोल है वो ख़राब हो जाता है, परंतु ऐसा नहीं है। निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत लोगों में इस प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है। हाँ, ये अवश्य है कि उसके बाद जो वीर्य का जो फ्लो है उसमें आ, वो सूख सा जाता है, परंतु उससे घबराने की बात नहीं है, क्योंकि उसमें सेक्सुअल जो ताकत है उसमें कमी नहीं आती है। तो जो व्यक्ति है वो एज़ यूजुअल अपना जो भी सेक्सुअल एक्टिविटी है वो कर सकता है, लेकिन आपका पेशाब का रास्ता खुल जाता है, तो आपको पेशाब की और आपकी जो बॉडीली डिजीज़ है वो आपकी ठीक हो जाती है। साथ में आपको कॉन्फिडेंस भी आता है, क्योंकि व्यक्ति को बार बार नहीं जाना पड़ रहा, पेशाब लीक नहीं हो रहा है, जो कि बहुत बड़ी दिक्कत देता है इस उम्र के लोगों में, क्योंकि कपड़ा गीला हो जाता है। आप TURP करवाएं, चाहे लेज़र थेरेपी करवाएं अथवा आप बाइपोलर TURP करवाएं, आप किसी न किसी रूप से सर्जरी करवा सकते हैं, उससे घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और भी कुछ कुछ तरीके होते हैं, जैसे TUMT, ट्यूना या फिर यूरोलिफ्ट, इस तरह की भी कुछ पद्धतियां हैं, लेकिन they are not equivalent to a properly done TURP और अ लेज़र सर्जरी। तो ये सब हमारे यहाँ उपलब्ध हैं। अतः किसी को किसी भी प्रकार की BPH, प्रोस्टेट या गदूद की समस्या हो तो वो किसी यूरोलॉजिस्ट से अथवा हम लोगों के यहाँ PSRI में आके अपना उपचार ले सकता है।